आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का। आपका प्रश्न है, संक्रमण तत्वों की मूल अवस्था में नीचे दिए गए dइलेक्ट्रॉनिक विन्यासों में कौन सी ऑक्सीकरण अवस्था स्थायी ही होगी? ठीक है ना, इसके लिए हमें दिया है three D three, three D five, three D eight तथा थ्री डी फोर। ठीक है ना, तो आइए हम इस प्रश्न के उत्तर को देखते हैं। ठीक, तो जैसा कि हमें पहला दिया है थ्री डी थ्री, ठीक है ना, तो ये थ्री डी थ्री जो ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है ये हमारा होता है वेनेडियम का। ठीक है ना, ये हमारा है वेनेडियम। ठीक, तो जो ये वेनेडियम होता है, ठीक है ना, तो ये हमारी कौन कौन सी ऑक्सीकरण अवस्थाएँ इसे प्रदर्शित करता है, ये हमारी मूल अवस्था होती है। ठीक है, तो जो मूल अवस्था में जो वेनेडियम हमारी जो ऑक्सीकरण अवस्थाओं को प्रदर्शित करता है, ये हमारी प्लस दो, प्लस तीन, प्लस चार तथा प्लस पाँच ऑक्सीकरण अवस्था को प्रदर्शित करता है। ठीक है ना, तो जो हमारी ऑक्सीकरण अवस्था को ये इतनी कैसे प्रदर्शित करता है कि जब भी हम के जो हमारा ऑक्सीकरण अवस्था होती है, ठीक है, ये किसी भी तत्व द्वारा, किसी तत्व द्वारा ग्रहण अथवा ग्रहण अथवा त्यागे गए, ठीक है ना, त्यागे जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होते हैं, जाने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या के बराबर होता है। ठीक है ना, अर्थात यदि कोई तत्व किसी दूसरे तत्व से संयोग कर रहा है, ठीक है ना, तो उस संयोग करते समय यदि वे जितने भी कितने इलेक्ट्रॉनों को ग्रहण कर लेता है या कितने इलेक्ट्रॉनों को त्याग सकता है, ये उसकी ऑक्सीकरण अवस्था कहलाती है। ठीक है ना, तो इस प्रकार से वेनेडियम संयोग करते समय हमारा प्लस दो, प्लस तीन, ठीक है ना, प्लस दो, प्लस तीन, प्लस चार तथा प्लस पाँच ऑक्सीकरण अवस्था को प्रदर्शित करता है। ठीक है ना, अगला हमें दिया है यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो कि मूल अवस्था में है हमारा, वह दिया हमें थ्री डी फाइव। ठीक है, तो जो ये थ्री डी फाइव इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, ठीक है, तो ये हमारा दो तत्वों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है ना, एक तो हमारा होता है जो कि होता है हमारा क्रोमियम, ठीक है, जिसे हम सी आर से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, क्रोमियम, तथा जो ये हमारा होता है मैंगनीज, ठीक है ना, मैंगनीज जिसे एम जी से प्रदर्शित करते हैं, ये हमारा होता है मैंगनीज। ठीक है ना, तो अब जी जैसा कि हम सभी के मन में ये प्रश्न जरूर आएगा कि ये एक त, ये एक ही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वो दो तत्वों द्वारा कैसे प्रदर्शित किया जा सकता है। ठीक है ना, तो इसको पहले हम देखते हैं। तो जो ये हमारा क्रोमियम होता है, इसका जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक नंबर होता है अर्थात परमाणु क्रमांक होता है वो हमारा चौबीस होता है, और जो हमारा मैंगनीज होता है उसका परमाणु क्रमांक पच्चीस होता है। ठीक, तो जो पच्चीस परमाणु क्रमांक है तो इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनता है वो हमारा बनता है three D five four S two. ठीक है, परंतु जो हमारे ये क्रोमियम है इसका जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनना चाहिए वह बनना चाहिए three D four four S two, ठीक है। परंतु ये हमारा जो क्रोमियम होता है, ये चूँकि हमें ये पता है कि जो अर्ध भरे कक्षक होते हैं वे पूर्ण भरे कक्षकों की अपेक्षा में अधिक स्थायित्व स्थायी होते हैं, अतः जो ये क्रोमियम होता है ये अपने स्थायित्व को बढ़ा बढ़ाने के लिए यहाँ पर जो ये चार की जगह पर एक इलेक्ट्रॉन और ग्रहण करके, ठीक है ना, और यहाँ पर अपने अर्ध कक्षकों को पूर्ण करता है, अर्थात डी के अर्ध कक्षक को पूर्ण कर लेता है, अर्थात इसमें दस इलेक्ट्रॉन अधिकतम रह सकते हैं, तो पांच इलेक्ट्रॉनों को लेकर के ये अपनी स्थायित्व को बढ़ा लेता है। अर्थात जो इसका ये हमारा वास्तविक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनता है वह हमारा बनता है three D five four S one, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये जो हमारा क्रोमियम होता है ये हमारा एक्स्ट्रा एक्सेप्शनली बिहेव करता है, अर्थात क्रोमियम एक हमारा अपवाद है, ठीक है, ये हमारा एक अपवाद होता है जो कि three D four four S two electronic विन्यास न प्रदर्शित करके ये हमारा three D five four S one electronic विन्यास प्रदर्शित करता है, ठीक है ना। तो अतः अब जो हमारा क्रोमियम होगा, ठीक है ना, इसकी जो ऑक्सीकरण अवस्थाएं होंगी वो हमारी प्लस तीन, प्लस चार तथा प्लस छः होती है, ठीक है, तथा जो हमारी मैंगनीज की ऑक्सीकरण अवस्थाएं होती हैं, ठीक है, वह हमारी होती हैं प्लस दो, प्लस चार, प्लस छः और प्लस सात, ठीक है ना। तो इस प्रकार से ये इनकी ऑक्सीकरण अवस्थाएं हो जाती हैं। तथा जो इस प्रश्न में हमसे जो, जो, जो अगला पूछ रहा है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कॉन्फ़िगरेशन दिया है, वह हमें दिया है तीन की थ्री डी एट, ठीक है ना। तो जो थ्री डी एट होता है, ठीक है, ये हमारा निकिल के लिए होता है, ठीक है ना, निकिल के लिए ये हमारा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, ठीक है, जिसे हम एन आई से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो जो निकिल होता है ये हमारी प्लस टू और प्लस फोर ऑक्सीकरण अवस्था को प्रदर्शित करता है, ठीक। तथा जो अंतिम हमें दिया है वह दिया है थ्री डी फोर, ठीक है ना। तो जो ये थ्री डी फोर होता है ये हमारा, ठीक है ना, ये थ्री डी फोर ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है ये हमारा बनता ही नहीं है। ये ऐसा क्यों होता है, जैसा कि हम देख सकते हैं कि हमने देखा था यहाँ पर जो क्रोमियम है इसका जो वास्त जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, थ्री डी फोर, परंतु ये एक अपवाद को प्रदर्शित करता है और ये थ्री डी फोर ना होकर ये हमारा three D five four S one प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बनाता है, ठीक है ना। तो अतः जो ये हमारा जो हमें थ्री डी फोर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दिया हमें, ठीक है ना, तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो मूल अवस्था में नहीं बनता है, ठीक है। तो इसको लिख लेते हैं, इस विन्यास इस विन्यास वाला कोई भी तत्व, वाला कोई भी तत्व, ठीक है ना, तत्व तलस्थ तट तलस्थ अवस्था में, तलस्थ अवस्था में, ठीक है ना, अर्थात मूल अवस्था में, मूल अवस्था ठीक है, या हम इसको इंग्लिश में कहें ग्राउंड स्टेट, ग्राउंड स्टेट, ठीक है ना, ग्राउंड स्टेट में नहीं पाया जाता है, में नहीं पाया जाता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमारे प्रश्न का उत्तर पूर्ण होता है। आशा करता हूँ आप सभी को उत्तर समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।